नमस्कार दोस्तों, दोस्तों आज मैं आपको जिस मंदिर के बारे में बताऊंगा वह भारत का ही नहीं, दुनिया का सबसे उचा और बड़ा मंदिर है। यह मंदिर जितना भाव्य है, उससे भी ज़्यादा यह रहस्य मई है। इस मंदिर के दिवारों के पीछे ऐसे ऐसे रहस्य छुपे हुए हैं कि उनको कोई विज्ञानिक भी कभी सुलजा नहीं पाया। यह मंदिर हजार साल से भी ज़्यादा पुराना है। तो दोस्तों कौन सा है यह मंदिर और कहां पर है। और इस मंदिर से जुड़े पेहद रहस्य मई बातें आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। पर आगे बढ़ने से पहले अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो ग्रिप्या करके सब्सक्राइब कर लिजिएगा। और बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा। आप देख रहे हैं अद्बुद दुनिया। अद्बुद अकल्पनिय रहस्माई कहानियों की दुनिया। दोस्तों आज हम भात करेंगे भ्रदेश्वर मंदिर की जो एक हजार दस एडी में चोला राजा दुआरा बनवाया गया था। आज इस मंदिर को बने हजार साल से भी जादा हो गए हैं। यह मंदिर तमिल नाडु के तंजौर में स्धि दूस्तों इस मंदिर के निरमान में एक लाख तीस हजार टन ग्रेनाइट का प्रियोग किया गया था। पर सबसे कमाल की बात है कि ग्रेनाइट इस मंदिर से सो किलोमीटर दूर तक भी कही नहीं पाया जाता। तो इतना ग्रेनाइट कहां से और कैसे हजार साल पहले लाया गया यह है आज भी एक राज की बात है इस मंदिर के दुर्क की उचाई 216 फुट है जिसमें 13 मंजिले हैं और यह दुनिया का सबसे उचा मंदिर है अब सबसे कमाल की बात यह है कि इतना उचा मंदिर होते वे भी इस मंदिर की कोई भी नीव नहीं है हान जी सही सुना आपने इस मंदिर की कोई भी नीव नहीं है आप सोच रहे होगे कि नीव के बिना तो छोटा सा मकान भी खड़ा नहीं होता तो यह 216 फुट उचा मंदिर जिसमें 13 मंजिले हैं जो 1000 साल पुराना है बिना नीव के कैसे खड़ा हुआ है तो इसका जवाब आज तक कोई भी ढोन नहीं पाया है और ये राज राजी रह गया है इस मंदिर के शिखर पर एक सोने का कलश स्थापित है और ये कलश असी टन के पक्थर पर स्थापित है इस पक्थर पर बहुत ही बारीक नकाशी की गई है आज तक ए रहस कोई नहीं सुझा पाया कि आज से हजार सार पहले इतने भारी पत्थर को 200 फुट उचे मंदिर पर कैसे चड़ाये गया होगा जैसा कि आप जानते हो कि ग्रेनाइट पर आज भी नकाशी करना ना मुंकिन है तो उस जमाने में इस मंदिर जो की ग्रेनाइट प करनी पाया है इस मंदिर को ऐसे बनवाया गया है कि इसकी कोई भी परच्छाई नहीं बनती यह मंदिर इतना खूप्सूरत है कि अप्रेल 1954 में जो हजार का नोट जारी किया गया था उस पर इस मंदिर की ही तश्वीर थी इस मंदिर के हजार साल पूरा होने पर भारत सरकार ने हजार रुपए का एक सिक्का भी जारी किया था, जो कि 2010 में किया गया था, यह सिक्का 35 गराम का है, जिसमें 80% चांदी और 20% तांबा है, तो दोस्तों कैसे लगा आज का ये किस्सा, क्या आपको भी इस मंदिर में जाने का सोभग कभी प्राप्ट हुआ है, अगर हाँ, त अपने एक्स्पिरियंस को जरूर साजा करिएगा, मैं इंतिजार करूंगा, और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया, तो शेयर और लाइक करना बिलकुर मत भूलेगा, और अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, तो क्रिप्या करके सब्सक्रा आइबी कर लिजेगा, धन्यवाद